सो Amazon Flipkart की सेल में अगर आप एक लैपटॉप लेने की सोच रहे हो तो ये कुछ लैपटॉप्स मैंने आप लोगों के लिए शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं, जिन्हें आपको इस सेल में बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। और इन्हें मैंने फोर कैटेगरीज में डिवाइड किया है। चाहे फिर आप एक लैपटॉप Coding के लिए ले रहे हो या फिर वीडियो एडिटिंग के लिए, फोटो एडिटिंग के लिए, नॉर्मल पर्पसेस के लिए, जस्ट वीडियो वॉचिंग के लिए, नेट सर्फिंग के लिए या फिर Gaming के लिए, मैंने सभी लैपटॉप्स को कवर किया है, जो कि स्टार्ट होंगे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से और जाएंगे सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड की रेंज तक। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलो पहले लैपटॉप देखते हैं। अभी स्टार्ट करते हैं अंडर थर्टी फाइव थाउजेंड की रेंज से और अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की रेंज वाला लैपटॉप मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। सो फर्स्ट लैपटॉप है Lenovo IdeaPad Slim 3। इसमें I three eleven जेन का प्रोसेसर, फोर्टीन इंच का full HD display, eight GB RAM, two fifty six GB की SSD, Windows eleven, MS Office twenty twenty one, two years की वारंटी और इस सेल में इसका प्राइस होने वाला है thirty one thousand nine hundred and ninety rupees. तो अगर आप एक स्टूडेंट हो, नॉर्मल पर्पसेज या Coding के लिए लैपटॉप लेना चाह रहे हो तो I three eleven generation sufficient होता है, आप ये सारे काम उसमें आसानी से कर पाओगे। हाँ, वीडियो एडिटिंग या Gaming ये सब इसमें नहीं कर सकते। सेम इसी रेंज में एक दूसरा लैपटॉप भी है Lenovo IdeaPad 3। इसमें भी सारे सेम फीचर्स हैं, बस स्टोरेज थोड़ा ज्यादा है। इसमें पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी, जिसका ऑलमोस्ट प्राइस है थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज। तो ये भी एक अच्छी डील है। ना अब बात करते हैं सेकंड कैटेगरी की, अगर आपका बजट अंडर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज है तो। सो एक जो बेस्ट लैपटॉप जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया वो है Lenovo IdeaPad 3 Gaming। सो इसमें आई फाइव इलेवंथ जनरेशन का प्रोसेसर है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है, एट जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी की S S D, even four GB का एनवीडिया सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक कार्ड भी इसमें है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate, Windows eleven, backlit keyboard, three months का गेम पास भी है। जितने फीचर्स की आपको जरूरत हो सकती है सारे फीचर्स इसके अंदर है। तो इस लैपटॉप को आप यूज कर सकते हो Gaming के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए, फोटो एडिटिंग के लिए, Coding के लिए, जो भी आप चाहो सब में यूज कर सकते हो। एंड अभी इसका प्राइस है only fifty thousand rupees. So fifty thousand में यार Best Deal है, इसको मिस मत करना। नाउ इसी रेंज में सेकंड लैपटॉप HP Victus। ये लैपटॉप आता है AMD Ryzen five fifty six hundred H processor के साथ, सिक्सटीन पॉइंट वन इंच का बड़ा सा डिस्प्ले हमें इसमें देखने को मिलता है, एट जीबी रैम, पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी, साथ ही फोर जीबी का Radeon R X fifty five hundred M GPU, flicker free display, साथ ही एमएस ऑफिस भी इसमें आता है। बस वेट थोड़ा ज्यादा है टू पॉइंट फोर एट के जी, जो कि Gaming लैपटॉप में यूजुअली होता ही है। एंड इस सेल में इसका प्राइस है फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज, जो कि यार बहुत ही बढ़िया प्राइस में आ रहा है। इसमें जो Ryzen 5 का प्रोसेसर है वो इंटेल के आई फाइव इलेवन जनरेशन से भी बेटर है, उससे ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको देगा। सो फिफ्टी थ्री थाउजेंड में यार Best Deal है, इसको भी मिस मत करना। अब बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की, अगर आपका बजट सिक्सटी थाउजेंड से लेकर सेवेंटी थाउजेंड के बीच में है तो मेरे हिसाब से तो फिफ्टी थाउजेंड की रेंज में भी आपके सारे काम हो जाएंगे, क्योंकि महंगे लैपटॉप अच्छे प्राइस में आ रहे हैं। बट अगर आपको अपना बजट और बढ़ाना है और अच्छा लैपटॉप लेना है तो ये कुछ अच्छे लैपटॉप्स हैं। सो फर्स्ट लैपटॉप है ASUS TUF Gaming A15। ये एक फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का फुल एच डी डिस्प्ले वाला लैपटॉप है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। इसमें आता है AMD Ryzen seven forty eight hundred H processor, four GB GeForce RTX thirty fifty graphics card, sixteen GB की रैम है, पांच सौ बारह जीबी की एसएसडी है, विंडोज इलेवन है, एमएस ऑफिस है। और इस सेल में इसका प्राइस है सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज, जो कि शायद थोड़ा और कम भी हो सकता है। इस लैपटॉप में भी आप लगभग सारे काम कर लोगे। और सेकंड लैपटॉप है जिसके लिए शायद आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो सकते हो, और वो है MacBook Air M one. So Flipkart में ये लैपटॉप हमें करीब सेवेंटी थाउजेंड में देखने को मिल सकता है सिक्सटीन जीबी रैम के साथ। वैसे इस लैपटॉप के बारे में बहुत ज्यादा बताने की जरूरत है ही नहीं, एम वन चिप है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल है। इससे अच्छा बैटरी बैकअप आपको किसी लैपटॉप में देखने को नहीं मिलने का, इससे अच्छी परफॉर्मेंस कहीं नहीं मिलेगी। सो अगर आप बहुत टाइम से एक MacBook लेने का प्लान कर रहे थे तो ये वो डील है, यहाँ पर आप ले सकते हो। अब बात कर लेते हैं हमारी फोर्थ कैटेगरी, अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में कोई लैपटॉप। देखो नॉर्मल टाइम पे तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता कि अंडर थर्टी थाउजेंड पे आप कोई लैपटॉप लो, बट बहुत से लोगों का ये कहना होता है कि यार हमें बस एक लैपटॉप होना जिसमें हम अपने वीडियोस देख सकें या क्रोम चला सकें और हमें महंगे लैपटॉप बिल्कुल नहीं लेना, हमें बिल्कुल काम ही नहीं है, तो फिर आप उस केस के लिए ऐसे लैपटॉप ले सकते हो। यहाँ पर आप कोई भी बड़े सॉफ्टवेयर या Coding करने की मत सोचना, नॉर्मल सारे यूसेज के लिए आप यहाँ पर लैपटॉप ले सकते हो। सो, इस रेंज में आता है ASUS Vivobook 15, जिसमें 15.6 इंच का एक फुल एच डी डिस्प्ले है, AMD Ryzen 3 3200U processor है, एट जीबी रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जीबी की एस एस डी है, विंडोज 11 है, साथ ही एम एस ऑफिस भी देखने को मिलता है। सो ये लैपटॉप अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, तो इसके रिव्यूज या रेटिंग्स हमें देखने को नहीं मिलने के। अब यार देखो अंडर 25,000 में आजकल एक अच्छा सा मोबाइल नहीं आता, तो उस रेंज में लैपटॉप आ रहा है इतने सारे फीचर्स के साथ। सो कॉम्प्रोमाइज थोड़ा अगर करना पड़ जाए तो कर सकते हो, बट अच्छा लैपटॉप है। सो सारे लैपटॉप्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो वहां से जाकर आपने चेकआउट कर सकते हो। लैपटॉप लेने से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट आपके अंदर होगा तो कमेंट में पूछ लेना। सो सेल के टाइम पर मैं आपके लिए और ऐसे लैपटॉप की वीडियो लाते रहूंगा ताकि आप एक सही लैपटॉप ले सकें अपने लिए। तो हो सके तो सब्सक्राइब कर लेना और मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में जल्दी।